चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आपको नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। जय संतोषी मां। दोस्तों, आपका स्वागत है। आज हम जानेंगे कि आपकी राशियां क्या कहती हैं और आपका दिन कैसा रहने वाला है। चलिए शुरुआत करते हैं आज के पंचांग से। 28 सितंबर 2024 दिन शनिवार, आश्विन मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि दोपहर दो बजकर पचास मिनट तक रहेगी। इसके बाद द्वादशी तिथि शुरू होगी। अश्लेषा नक्षत्र रात एक बजकर बीस मिनट तक रहेगा। इसके बाद मघा नक्षत्र प्रारंभ होगा। आज का राहु काल यानी दिन का सबसे अशुभ समय सुबह नौ बजकर उन्नीस मिनट से दस बजकर अड़तालीस मिनट तक रहेगा। वहीं आज का अभिजीत मुहूर्त जो कि दिन का सबसे शुभ समय है, सुबह ग्यारह बजकर तिरपन मिनट से बारह बजकर इकतालीस मिनट तक होगा। आज चंद्रमा कर्क राशि में संचरण करेगा जबकि सूर्य कन्या राशि में रहेगा। 28 सितंबर 2024 दिन शनिवार, आज के दिन अपनी प्रतिभा दिखाने के लिए बिल्कुल उपयुक्त है। आज आप सामान्य से अधिक आक्रामक और दृढ़ व्यवहार करेंगी, जिससे आसपास के लोग आश्चर्यचकित होंगे। उन्हें आपकी क्षमताओं के बारे में अपनी राय बदलने के लिए मजबूर होना पड़ सकता है, लेकिन उनके आश्चर्य के इस अनुभव से आपको आज एक महत्वपूर्ण अवसर प्राप्त होगा। इस मौके और अवसर का लाभ उठाने से मत चूकिए। कोई अप्रत्याशित स्रोत आपके जीवन में दस्तक दे सकता है। बुराइयों या अस्वास्थ्यकर गतिविधियों से दूर रहें और समझदारी से धन का निवेश करें। आपको यात्रा करने का अवसर मिल सकता है, इसलिए अपने दिमाग में उठने वाले आध्यात्मिक या अलौकिक विचारों को व्यक्त करने का सही उपयोग करें। आपके सितारे यह बता रहे हैं कि आपने बहुत मेहनत की है, इसीलिए अब कुछ देर आराम करने का समय आ गया है। अपने व्यक्तिगत स्वास्थ्य पर ध्यान दें। जीवन में उतार चढ़ाव से भी आपको लाभ होगा और हर क्षेत्र में सफलता मिलेगी। जीत का आनंद तब आता है जब सभी आपके हारने की उम्मीद कर रहे हों। आपके करीबी लोगों का विश्वास और सहयोग आपको मिलेगा और उनका मार्गदर्शन आपके लिए महत्वपूर्ण रास्ते खोल सकता है। मनोरंजन संबंधित गतिविधियों में भी समय बिता सकते हैं और आर्थिक स्थिति में भी सुधार होगा। अधिक खाने से बचें और अपने वजन पर ध्यान दें। आज आपको पैसों से जुड़ी कोई समस्या आ सकती है, जिसे सुलझाने के लिए आप अपने पिता या पिता तुल्य किसी व्यक्ति से सलाह ले सकते हैं। दूसरों को प्रभावित करने की आपकी क्षमता आपको कई सकारात्मक चीजें दिलाएगी। व्यक्तिगत संबंध संवेदनशील और नाजुक रहेंगे, जबकि कार्यक्षेत्र में आप खुद को खास महसूस करेंगे। अनजान लोगों से बात करना ठीक रहेगा, लेकिन उनकी विश्वसनीयता जाने बिना उन्हें अपने जीवन की बातें बताकर आप अपना समय बर्बाद करेंगे और कुछ नहीं।
जीवन साथी का स्वास्थ्य कुछ गड़बड़ हो सकता है, इसीलिए जीवन में नए अनुभव लाने के लिए नई चीजें सीखनी होंगी। एक जैसी बातों में अटके रहने से निराशा बढ़ सकती है और आपको थकान महसूस हो सकती है। अपनी सेहत में बदलाव लाने के लिए सकारात्मक बातों पर ध्यान दें। किसी नई नौकरी के साथ आपका परिचय बनेगा, लेकिन जब तक व्यक्ति की परिस्थितियां ठीक नहीं होती तब तक स्थिति स्पष्ट नहीं होगी, तब तक व्यक्तिगत चर्चा न करें। आपको प्राप्त हो रहे आर्थिक लाभ के कारण व्यापार से जुड़े अन्य लोगों में जलन हो सकती है। रिश्ते ठीक रहेंगे, लेकिन हार्मोनल संबंधित समस्याएं बढ़ने की संभावना है। अपने जीवन साथी में सुधार करें और जीवन शैली में बदलाव लाएं। यदि आपको कोई तनाव चल रहा था तो वह भी दूर होगा। आप जिस भी काम में हाथ डालेंगे उसमें सफलता अवश्य मिलेगी, क्योंकि भाग्य आपका पूरा साथ देगा। सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे लोगों को किसी परीक्षा में बैठने का अवसर मिल सकता है। आपको कार्य क्षेत्र में अपने सहकर्मियों से मदद की आवश्यकता होने पर वह आसानी से मिल जाएगी। घूमने फिरने के दौरान आपको कोई महत्वपूर्ण जानकारी भी प्राप्त हो सकती है। सावधानी बरतें और भावुकता पर नियंत्रण बनाए रखें। संकीर्णता से बचें। किसी मित्र के साथ संबंध खराब होने की आशंका है, जिसका नकारात्मक असर आपकी कार्यक्षमता पर पड़ सकता है। महत्वपूर्ण कामों में रुकावट आ सकती है। बात करते हैं आपकी लव लाइफ की। परिवारजनों से उचित तालमेल बना रहेगा और वरिष्ठ लोगों का सानिध्य भी मिलेगा। प्रेम संबंध भी अच्छे रहेंगे। अब आपका मन पहले से अधिक शांत है और आप नए सिरे से उस गुलाब के रंग की चश्मे वाली लड़की को ढूंढने के लिए तैयार हैं। प्यार के हरियाली बाग में आराम से चलें। इस बार आप निराश नहीं होंगी और प्यार के इस आशियाने में खुशी से रह पाएंगी। रोमांस और यौन सुख प्राप्त करने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। बस आपको अपने साथी को इंप्रेस करना होगा। जब आप दोनों अपने सपनों को पूरा करने के लिए मिलकर प्रयास करेंगे तो सफलता अवश्य मिलेगी। किसी से झगड़ा होने पर आप अपने अपमान से परेशान हो सकते हैं, लेकिन आज का दिन खास है। चिंता छोड़कर आपके पास जो भी है उसका आनंद लें। आज आप घरेलू कामों पर ध्यान देंगे, खासकर उन पर जो आपके दिल के करीब हैं। उनके लिए खास खाना बनाएं या कोई रोमांटिक गाना गाएं। याद रखें, प्यार के रिश्ते में आत्मविश्वास के साथ साथ दूसरों का सम्मान करना भी सिखाता है। अब बात करते हैं आपके करियर की। आज का दिन उतार चढ़ाव वाला रहेगा। जहां आपको धन और प्रसिद्धि मिलेगी, वहीं किसी खास की बीमारी या निधन आपको दुखी कर सकता है।
जीवन में सुख और दुख दोनों को स्वीकार करें और अपनी सोच को सकारात्मक रखें, क्योंकि सफलता आपकी सोच पर निर्भर करती है। आज अपने परिवार को समय दें, हालांकि इससे आपका काम प्रभावित हो सकता है। तनाव से बचें और चीजों को हल्के में लें। लोगों के बारे में ज्यादा न सोचें, क्योंकि आप उन पर निर्भर नहीं हैं। अपने स्वास्थ्य पर ध्यान दें। याद रखें, स्वास्थ्य ही एकमात्र ऐसा धन है जिसकी चोरी से इंसान पूरी तरह से कंगाल हो सकता है। अपने सहकर्मियों के साथ तालमेल बनाकर चलने का यह एक अच्छा समय है। समीक्षा और हताशा का लंबा समय अब समाप्त होने की ओर अग्रसर है, इसलिए इस खुशी में आप दोस्तों और परिवार के साथ कुछ खास पल बिता सकते हैं, लेकिन कोशिश करें कि यह ज्यादा से ज्यादा एक दिन के लिए हो। नौकरी और बिजनेस में किसी भी तरह की जल्दबाजी से बचें, हालांकि अभी काम का बोझ बहुत कम रहेगा। अपने पेपर्स और फाइलों को सुव्यवस्थित करें और व्यवसाय से संबंधित नई नीतियों पर भी विचार करें और साथ ही अमल करने का प्रयास भी करें। व्यवसाय में आपकी योजनाएं सफल होंगी और किसी सरकारी काम में आपको सफलता मिलेगी। यदि आपने किसी से कर्ज लिया था तो उसे भी आप काफी हद तक चुका सकते हैं। आपको अपने बिजनेस में कुछ बदलाव सोच समझकर करने होंगे। माता-पिता के आशीर्वाद से आपका कोई रुका हुआ काम पूरा होगा। आपको किसी पुरानी गलती से सबक लेना होगा। विद्यार्थियों को भौतिक और मानसिक बोझ से छुटकारा भी मिल सकता है। बात करते हैं सेहत की। घर और ऑफिस में लगातार तनावग्रस्त रहने से आपकी सेहत पर असर पड़ रहा है और आपकी सोचने और स्पष्ट निर्णय लेने की क्षमता भी इससे प्रभावित हो रही है। आपको यह समझना होगा कि इस समस्या की जड़ काफी हद तक एकरस हो चुकी रूटीन आदतें हैं। नियमित रूप से सुबह की सैर पर जाने से आपको फायदा होगा, जिससे आपके शरीर और दिमाग को ताजगी मिलेगी। आज के दिन आपकी राशि के अनुसार बीमा से जुड़े किसी नए योजना में निवेश करना आपके लिए शुभ रहेगा, जबकि रियल एस्टेट में निवेश का भी अच्छा अवसर मिल सकता है। अगर आप क्रेडिट कार्ड के ऑफर्स का उपयोग कर रहे हैं तो आज का दिन इसके लिए अनुकूल है। होम लोन लेने की इच्छा रखने वालों के लिए यह समय सकारात्मक परिणाम दे सकता है। इस समय व्यक्तिगत वित्त के प्रबंधन पर ध्यान देना फायदेमंद साबित होगा और निवेश के नए अवसर तलाशने से भी लाभ हो सकता है। यदि आप लोन के बारे में सोच रहे हैं तो आज के दिन आपके निर्णय सफल साबित होंगे। ऑनलाइन बैंकिंग से जुड़े किसी भी लेन देन को आज सुरक्षित रूप से पूरा करें। यह आपके वित्तीय सुरक्षा।